दोस्ता जम बात करने वाले हैं एक 2022 रिलीस्ट हॉलियोड थ्रिलर के बारे में जिसका नाम है सीफ रूम ये कहानी है एक मा और बेटे लायला और यान के बारे में जो हाली में एक नए घर में शिफ्ट हुए थे घर काफे खुबसूरत तो है मगर पुराना भी तो काफे सारे हिस्से में रिपेरिंग के जरूरत है लायला एक वीडो ही बस दिन मेहने पहले ही उसके पती की मौथ हुई है ऐसे में सिंगल हैने लिए सब कुछ संभाल पाना लायला के लिए मुश्किल हो रहा था उपर से उसका बेटा यान बाकी बच्चों की तरह नहीं है वो आटिस्टिक है तो उसका भी जादा ध्यान रखना पड़ता है लायला को हम देखते हैं यान को सोशलाइज करने में काफी प्रॉब्लम होती है किसी स्ट्रेंजर से मिलिमिटर लगता है उससे इस सब के लावा भी चीज़ों को अनलाइज करने में भी दिक्कते आती है लेकिन उसे गैजट से बहुत लगाव है सिर्फ 14 साल की उमर में टेक्निकल एक्सपर्ट है वो एक दिन उसके मा के साथ लोकल एकबंदे की मुलाकात होती है नील नाम से रिपेरिंग अन सर्फिसिंग का काम करता है वो भी लैला को ज़रूरत परेगी समझ कर वो इस अपना कार्ट भी दे देता है मगर लैला ओलरीट एक एजनसे को कॉंटाक्ट कर चुगी थी इसलिए नील को मना कर देती है वो उपर जाती है तो देखती है अयान अपने कैमेरा के साथ खेल रहा है यह उसका बहुत पुराना शौक है कैमेरा के जरीए लोगों को अब्सर्फ करना बहुत पसंद है उसे मगर उस दिन अपने अंजाने में ही वो एक बहुत बड़े हाथ से का सूल विटनेस बन जाता है वो देख लेता है कैसे कुछ गुंडे मिलकर उसके सामने वाले फ्लैट में रहने वाले लगी का खून कर रहे है और तो और वो गुंडे भी उसे देख लेते हैं उन्हें देखते हुए अयान इस शौक को बरदाश नहीं कर पाता उसे पैनिक अतक आ जाता है वो चिलाने लगता है रोने लगता है लैना उसके आवाज से उसी वक्त भाग कर उसके कमरे में जा बहुंचती है उसे लगता है आयान बहुत सेंसिटिव है तो जरूर कुछ देखकर घबरा गया होगा वो इस चीज को उतना सीरियसली नहीं लेती किसी तरह आयान को समझा वो जाकर सिला देती है वो उसे पता ही नहीं चलता उनके सामने वाले फ्लैट में कितना बरा कांड हो चुका है और अभी उसका असर उन पर भी पढ़ने वाला है उसे वो कैमरा ज़रूर दिखता है लेकिन वो चेक नहीं करते उसमें क्या रेकॉर्ड हुआ है वो सिंपली उसे उठाती है और बिन बैक कम तर छुबा देती है जिसे उसका बेटा फिर सब परशान ना हो जाए कुछ तर बाद उसे नीचे सावाज सुना देती है दर्वाजे की उनके में डोर लॉक में कुछ गरबरी है अपने आप ही खुल जाता है इससे पहले भी ये बहुत बार हो चुका था तो लैला नहीं डरती वो नीचे जाती है दर्वाजा बंद करती है और जैसे ही टर्ण करती है लोटने के लिए उससे निल दिखता है अपने सामने वो कहता है कि वो लैला से मिलने आया था बहुत देर तक दर्वाजे पर नौक करता रहा इवन कॉलिंग बेल भी ट्राइ किया इतना सब कुछ करने के बाद भी जब उसे कोई रस्पॉंस नहीं मिला तो उसे लगा कहीं कुछ गरबर तो नहीं उपर से दर्वाजा भी खुला था तो वो अंदर चला आया चेक करने अब उसे क्या पता है असल में तो उनकी कॉलिंग बेल भी खराब है तो नेल ये सब ठीक कर देता है फ्री ओफ कॉस्ट कुछ देर बाद करता है लैला से और फिर निकल जाता है कुछ देर बाद एक और आत्मी दर्वाजे पर नो करता है ये रिपेरिंग का काम करना आया था तो लैला उसे सब कुछ समझा दीती है कहां क्या रिपेर करना है साथ में ये भी क्लियरली कहे देती है कि आयान का रूम औफ लिमिट है उसके कमने में मत जाना मगर ये आत्मी सबसे पहले वहीर पर जाता है कुछ ढूंड़ने लगता है उसके ड्रॉयर्स में लैला तो उस समझ नहीं पाती तब हमें पता चलता है ये कोई रिपेर मैं नहीं है बलकि उन गुंडों में से एक है डॉमिनिक और वो यहाँ पर आया है सबूत मिटाने का माथा फोर दे दिया और फिर अपने बेटे के साथ जाके छुप जाती है घर के सीफ रूम में सीफ रूम एक ऐसी जगा है जिसे इमर्जेंसी परपस के लिए बना गया था बलकुल किसी लॉकर के धरा इसके अंदर सारे फेसिलिटीज मौजूद है और इसे पस एक स्पे उन्हें रोक नहीं पाता तो वो बाहर से ही लैला को डराता है कि उसके बेटे ने जो देखा है वो से देखना दया शायए था अगर उसे कैमेरा नहीं मिला तो उसके ग्रूप के लोग आगर उसे और उसके बच्ये को मार डालेंगे वो उने रोक नहीं पाएगा वो लोग बहुत ही जादा ख़तरनाक है। इससे अच्छा लैला उसे कैमेरा दे दे और सब कुछ यहीं पर खतम कर दे। लैला को लगा था यह आदमे जरूर कोई चोड है। तो वो उसे पैसो की लालच दिखाती है। मगर जब टॉमिनकों नहीं माता तब लैला समझ आती है बात कच और है। लैला किसे इफाल तो मुसीबत में फसना नहीं चाती थी। इसलिए वो टॉमिनकों को बता दीती है कैमेरा कहां पर है। मगर इसके बावजुत से मुक्ती नहीं मिलती। अभी इस आदमी को बैकप्स चेक करने थी। उनके कम्पीटर्स में से डिलीट करना था सब कुछ जो सिर्फ और सिर्फ लैला ही कर सकती है। उसके पास और कोई आप्शन नहीं था। उसे कमरे से बहां जाना ही परा। वो आदमें खुद खड़ा रहे के सब कुछ डिलीट करवाता है उससे। आफचली वो खुद भी बहुत जादा टेंशन में था। बार-बार बस एके बाद दोहरा रहा था कि अगर ये काम पूरा नहीं हुआ तो उसका बोस लैला और उसके बेटे को तुमाठ डालेगा ही, साथ में उसे भी जो वो नहीं चाता। वो एक मामुली सा चोड है, किसी खून THK राबे में उससे बढडना नहीं है। तो वो सेंपली लैला से प्रॉमिस करवाता है कि वो पुलिस को कॉल नहीं करेगी और निकल जाता है मगर घर से निकलने से ठीक पहली ही उसे अपना पार्टनर देख जाता है एक रोको नामी लड़की आये थी यहीं असली कल्परिट है उनके नेवर का खून इसी ने किया था और इधर भी वो किसे समझोते के मूट से तो नहीं आये थी उसे आयान चाहिए था उसका मूँ बंद करवाना होगा लेकिन लैला उसे समझाती है उनका बेटा आटिस्टिक है उसे खुद नहीं पता उसने क्या देखा वो ने पहचान नहीं पायगा ना उनके खिलाफ गवाई दे सकता है वो वो बिल्कुल भी थ्रेक नहीं है उनके लिए मगर फिर भी जब रोको नहीं माती तो लैला उसे चक्मा देने की कोशिश करती है पास में उसका फोन परा था वो उसे पुलिस को कॉल करती है मगर ठीक से कुछ बता पाई इससे पहली रोको उसका फोन तोड़ देती है दोरों में हाथा पाई होती है और रोको को घाल करके लैला किसी तरह भाग आती है अपने सीफ रूम में कुछ देर ऐसी ही बीचा दे इसके बाद अचानक डोर बिल बचती है बता चलता है इस बाद सच में ही कोई रिपेर मैन आया था लैला इंटर कॉम के जरी उससे बात करने की कोशिश करती है मगर उसका माइक्रोफोन काम नहीं कर रहा था उसकी आवाज बाहत तक पोख़च ही नहीं रहती उल्टरो को उस रिपेर मैन को डरा कर भगा दे दिया लैला को अपने आप पर ही घुस्ता आ रहा था उसने ऐसे कैसे किसी को बिना आईटी देखे अंदर आने दिया इससे पहले ऐसे कभी नहीं हुआ था अगर डॉमिन को अंदर खुस नहीं पाता तो ये सब कुछ भी नहीं होता इस गमरे में आई हुए काफी घंटे बीच चुके थे और पता नहीं कितने घंटे और बिताने परेंगे यहां पर आयान को भूग लगे थी तो लैला उसे एक चौकबर देती है खाने के लिए उनके पास और खाना नहीं था मगर जब रो को पूछती है तो वो जूट बोलती है कहती है उनके सेफ रोम में हमेशा एक हफ़ते का खाना मौजूद रहता है उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी वो लग जब तक चाहें यहां पर रह सकते है इससे होता यह कि रो को बेचयान होने लगती है एक हफ़ता वो यहां पर रुख नहीं सकती तो वो एक ड्रिल से दर्वाजे को तोड़ने की कोशिश करती है मगर यह दर्वाजा स्पेशल तरीके से बना गया था स्पेशल मेटेरियल से इसे तोड़ पाना इतना आसान थोड़ी ना है फ्रस्ट्रेशन में वो डॉमिनिकों से जगरने लगती है यह सब कुछ लैला अंदर से देख पा रही थी किटे घर के सारा हिस्से में जो सिसे जवी कैमरास लगाया गया है वो इस मॉनिजर से कनेक्टेट है उसे समझ आ जाता है डॉमिनिकों बुरा नहीं है उसे मैने पुलिट कर पाना आसान होगा तो वो वहें करती है एक तरफ डॉमिनिकों से बात करती है जिससे वो उन्हें भागने में मदद करे दूसरे तरफ अपने बेटे से कहती है में डॉर वाले इंटर को ठीक करने के लिए इसे वीच डॉर बिल फिर से एक बार बचती है एक पुलिस ओफिसर आये थे लैला के कॉल के रिस्पॉंस में डॉमिनिकों जाता है उससे बात करने और अपने मीठी मीठी बातों से उसे कंफेंस भी कर देता है कि यहां सब कुछ ठीक है लेकिन जैसे ओफिसर जाने लगती है फोर्चनेटली इंटर कॉम काम कर जाता है और उन्हें लैला की अवास सुनाए देती है वो चिला चिला कर मदद मांग रही थी ओफिसर को तो पहले ही शब हुआ था अभी वो एक और मिनित भी जाय नहीं करती है टॉमिनिको को अरेस्ट कर लेती है और फिर अंदर जाती है लैला को ढूलने मगर बस वहीं तक जादा दूर जापाई से पहले ही रोको उसे गोली मार देती है एक कुलिस आफिसर को टॉमिनिको तो पैनिक करने लगा था एक सेंपल रोबरी के चक्कर में और कितने लोगों की जान जाएगी वो लोग सामने वाले घर में गये थे चोड़ी करने उन्हें खबर मिली थे उससे में वो लड़गी कांग पर जाती है अगर उस दिन पता नहीं कैसे वो लोट आई और रोकों ने उसे मार डाला इस लड़गी की तो जुबान से जाता बंदूग चलती है और उसके चक्कर में डॉमिन को भी फस गया अब जब वो लोग उस आफिसर के लाश को ठिकाने लगाने के बारे में सोच रहे थे इदर लैला और आयान अपने वे आउट के बारे में सोच रहे थे लैला का फोन तो तूट चुका है बचा था आयान का फोन जो उसके कमरे में है पहले लैला डिसाइड कर दिए कि वो जागी मगर वो फोन जिस लॉकर में है वो आयान के फिंगरप्रिंट के बिना ओपन नहीं होगा मतलब उसे ही जाना होगा तब भी नीचे रोको और डॉमिनिको सलाश को लेकर बहस कर रहे थी जिसका फादर लेकर आयान अपने कमरे में जा पहुँचता है कोई प्रॉब्लम नहीं होती मगर हर बरी में उसे एक लैंप गिर जाता है जिसके अवास से रोको को पता चल जाता है कोई बहां निकला है वो भागती है उन्हें पकड़ने आयान के कमरे में भी जाती है मगर उसे कोई नहीं दिखता कमरा तो खाली है उसे क्या पता मा बेटे बिस्तर के नीचे छुपे थे जैसे वो कमरे से निकल जाती है लैला आयान को लेकर सीफ रोग के तरफ भागती है अब उनके पास आयान का फोम भी है तो कुछ ना को जुगार वो कड़ी लेगी लेकि रोकों भी कम चलाक नहीं वो बिल्कुल उस रोग के सामने खरी थी वो उन लोगों पर हमला कर देती है रोक नहीं पाती लेकिन चाकों से आयान के पाउं में घाउ ज़रूर कर देती है खून बहुत जाता बहरा था बिचारा तरपने लग चाता है साथ में उसे दोरे भी पढ़ने लगते है लेकिन सीफ रोम में नेटवर्क नहीं रहता इसलिए कॉल कनेक्ट नहीं हो रहा था ऐसे में टेक्स्ट मिसेज है सिर्फ एक रास्ता है लेकिन नमबर भी उसके पास ही था तो वो उसे ही मदद के लिए मिसेज करती है जो फॉर्चनेटली डेलिवर्ट हो भी जाता है और बस कुछी देर में वक्षट आ जाता है तरवाजे पर लाला इंटाकॉम की जरी उसे बात कर पा रही थी वो जैसे तैसे उसे सारा सिचेशन समझा देती है और पुलिस को खबद देने के लिए कहती है मगर नहीं कोई रिस्क लेना नहीं चाहता था अगर पुलिस आने से पहले कुछ उपर नीच हो जाए तो वक्षट ही पीछे के रास्ते घर के अंदर खुच जाता है हम देखते हैं उसके पास गन है उधर तब तक डॉमिनिको और रोको मिलकर आफिसर के लाश को उनके गारी के ट्रंक में ट्रांसफर कर चुके थे उन्हें एक लेटी देख लेती है रोको तो उसे भी मारना चाती थी मगर डॉमिनिको सिचेशन को मैनेज कर लीता है उसे और किसे को मानना नहीं था उपर लैला और आयान भी यहीं प्रे कर रहे थे मगर यह नील सारा प्लान चौपट कर देता है उसे रोगोगन पॉंट पे ले ले लेती है और लैला को धमकाती है अगर वो बहान नहीं निकली तो वो इस बंदे को मार डालेगी लैला पर जाती है मुश्किल में वो नहीं चाती थी उसके लिए किसे और की जान जाए नील में किसे चुहे की तरह गरगरा रहा था वो कहता है यह लोग सिर्फ आयान से बात करना चाते हैं यह मेंक शियूर करना चाते है कि वो उनके खिलाफ गवाई ना दे अगर वो रूम से बहार नहीं आई तो यह लोग उसे उसी तरीके से मार डालेंगे जैसे इस नेवर को मारा था इस बात से लैला को अचानक एक बहुत बड़ा चटका लगता है नील को कैसे पता इन लोगों ने उस नेवर का खून क्या है यह नील आखिर है कौन यहाँ पर खुलता है इस फिल्म का असली राज पता चलता है यह नील कोई नॉर्मल इंसान नहीं है इन लोगों का बॉस है वो लैला और जाता कंफर्म्ड होने के लिए आयान का फोन चेक करती है वहाँ वो सारे वीडियोस आटिमेटिकली सेंख्ट हो चुके थे उसे ध्यान से देखने पर लैला को नेल देख जाता है खून के समय मतलब यहीं है इन सब का बॉस मास्टर माइड इसलिए वो घर के आसपास मनरा रहा था जिससे इस घर को भी वो लूट सके धीरे धीरे लैला के लिए सब कुछ क्लियर हो जाता है वो अधर बाहर तब तक डॉमिने को उन लोगों से जगने लगा था उसे जेल जाना नहीं था और वो इस माँ बीटे को हाम करना भी नहीं चाता वो भागने की कोशिश करता है और नील उसे शूट कर देता है सीचुरेशन धीरे धीरे हाथ से निकलता जा रहा था नहीं समझने पा रहा था इस माँ बीटे को कैसे बहा निकाले धमकाले से तो कोई फारा नहीं हो रहा था तो वो एक दूसरा रास्ता अपनाता है वो सीफ रूम का ऑक्सिजन सप्लाई बंद कर देता है अगर उन्हें जिन्दा रहना है तो उन्हें दर्वाजा खोलना ही पड़ेगा नहीं तो उनकी मौत निश्चित है कुछ समय बीच जाता है और वो लोग सच में ही सफोकेट करने लगे थे पूरा कमरा काबन डाकसाइट से भड़ चुका था जिस वज़े से वो लोग डीजी फील कर रहे थे धीरे धीरे उनका दिमाग काम करना बंद कर रहा था ऐसे मायान एक तरीका निकालता है होता ये कि कुछ ही देर में उसका कमरा पानी से भर जाता है और इलेक्ट्रक्यूशन के वज़े से पूरे घर के लाइट से लिजाती है पूरे घर में अंधेरा चा जुका था जिसका फार लेकर लैला और आयान सेफ रूम से निकल कर में डोर के तरफ भागने लगते है मगर इधर नील और रोको भी उनके इंतजाल कर रहे थे ऐसी कुछ देर चुहे बिल्ली का खेल चलता है जिसमें एक वक्त ऐसा आता है कि नील अंधेरे में रोको को शूट कर देता है लैला समझकर वो गुस्ते में पागल हो जुगा था इस माँ बेटे के चक्कर में उसने अपने ही दो आदम का खून कर दिया था अब कुछ भी हो जाए वो उन्हें पकर के ही रखेगा जाता है मगर इसकी मा नहीं नील उससे छोड़कर लैला को पकड़ लेता है उसे चोप करने लगता है अयान को समझने आ रहा था वो क्या करें ऐसे सिचेशन में उसका दिमाग काम करने बंद कर देता है वो इतने critical situation को analyze नहीं कर पाता तो finally वो खुद को शार करता है और बाहर भाता है मदब बुलाने इधर लैला के हालत खराब हो रही थी वो अपने पूरी कोशिश कर रही थी इस monster से लड़ने की मगर धीरे धीरे उसकी सांसे रुखने लग जाती है वो कुछ देख नहीं पा रही थी उसके आखों के सामने अंधेरा चाने लगा था मगर इतना सब कुछ सहन करने के बाद भी वो हाल नहीं मानती हाथ में जो भी आता है उसी से नील पर वार करने लगती है और ऐसे ही उसके हाथ लग जाता है एक bad जिसके वार से नील कुछ देर के लिए बेहुश हो जाता है लैला इसी मौके का फादा उठाती है उसे अपने से जाता अपने बेटर का टेंशन हो रहा था अगर ये आदमी जिंदा रहे गया तो आयान के लिए हमेशा एक खतरा बना रहेगा जो हो नहीं चाती इसलिए वो नील के बंदूग से ही नील को शूट कर देती है किस्सा खतम तब तक आयान पुलिस बुला चुका था साथ में पैरमेटिक्स भी आये थे जो उसके घाओ का ट्रिट्मेंट कर देते हैं लेकिन वो तब भी शौक में था जिससे निकलने में वक्त लगेगा लेकिन उसके लिए तो उसके माँ है ना उसके साथ वो लग पुलिस को वो सारे वीडियोस दे देते हैं जिसके लिए इतना सब कुछ हुआ था और उसे से उस नेइबर लेडी का केस पर सॉल्व हो जाता है दी एंट दोस्ते एक कहानी ही पर एंट हो जाती है बहुत ही संपल सी स्टोरी है थ्रिलिंग है, एंटर्टेनिंग है मुझे दो कहानी पसंद आई आपको ए वीडियो कैसे लगी राइट आउन इनी कमेंट सेक्षिन आज के लिए पस इतना ही दोस्तों थैंक यू सो मच फूर वाचिक देस वीडियो बहुत चल बिताएं किसी और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक के ताटा